चुनाव संबंधी, चुनाव से जुड़े हुए अधिकारियों की हायरार्की को समझने के बाद अब हम आते हैं उनकी शक्तियाँ क्या है ये जानें। चुनाव आयोग के लिए ज़रूरी है कि उसके पास, उसकी सफलता के लिए कि उसके पास कार्य शक्तियाँ हों, इतने अधिकार हों कि वो अपने दायित्व को वह बखूबी निभा पाए। तो आखिर उसके अधिकार और शक्तियाँ क्या हैं? समस्त भारत में उसे चुनाव कराना है। लोकसभा के चुनाव, राज्यसभा के चुनाव, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और विधानसभा, विधानमंडल। आपको लग रहा होगा कि प्रधानमंत्री का चुनाव नहीं करते या सबके नाम दिए हुए हैं, पर प्रधानमंत्री का चुनाव। इसका उत्तर आपको स्वयं खोजना होगा, क्योंकि अन्य अध्याय में इसका ज़िक्र किया जा चुका है कि प्रधानमंत्री का चुनाव कैसे होता है। तो यहाँ पर वह पृष्ठ पेषण ही होगा मेरे द्वारा, इसलिए आप इसे स्वयं इस प्रश्न का उत्तर निकालें कि प्रधानमंत्री का चुनाव कैसे होता है। राष्ट्र चुनाव आयोग की शक्तियों और अधिकारों को हम कुछ इस तरह बांट सकते हैं। उनको इन शीर्षकों के मातहत हम उनका अध्ययन कर सकते हैं, जिसमें पहला है चुनाव क्षेत्रों का परिसीमन, अर्थात सीमांकन, जिसका मैंने ज़िक्र किया। सीमांकन में बहुत सी दिक्कतें, खासकर प्रारंभ में। लोकसभा में 550 सीट हैं, 540 सीटें हैं, उस समय 500 के आसपास थी। पूरे भारत को 500 भागों में बांटना, यह सुनिश्चित करते हुए कि लोगों की क्षेत्रीय भावनाएँ, भाषी भावनाएँ, धार्मिक भावनाएँ, क्षेत्रीय भौगोलिक स्थितियाँ, जनसंख्या, ये सब के साथ न्याय हो सके, पूरे देश को लगभग 500 हिस्सों में बांटना एक बहुत ही बड़ा दूभर कार्य था। पर काम तो जरूरी था ही, क्योंकि सारी चुनावी प्रक्रिया की शुरुआत तो सीमांकन या परिसीमन से ही होती है। तो चुनाव क्षेत्रों का परिसीमन इसका पहला महत्वपूर्ण कार्य। दूसरा महत्वपूर्ण कार्य मतदाता सूची तैयार करना। तीसरा, विभिन्न राजनीतिक दलों को मान्यता देना। कौन सा दल वास्तव में राजनीतिक दल कहलाएगा। चौथा, परिचय पत्र, वोटर आईडी कार्ड की व्यवस्था करना। पांचवा, राजनीतिक दलों और स्वतंत्र उम्मीदवारों को चुनाव चिन्ह देना।
स्वतंत्र उम्मीदवार, यानी ऐसे उम्मीदवार जिन्हें किसी दल ने खड़ा नहीं किया, वे अपने ही बलबूते पर चुनाव लड़ रहे हैं। उन्हें कहते हैं इंडिपेंडेंट या स्वतंत्र उम्मीदवार। स्वतंत्र उम्मीदवारों का प्रावधान क्यों किया गया हमारे संविधान पे, इस पर कभी हम आगे ज़िक्र करेंगे। फ़िलहाल इतना समझ लें कि राजनीतिक दलों के उम्मीदवार और स्वतंत्र उम्मीदवारों को चुनाव चिन्ह दिया जाता है। अब ये चिन्ह क्यों दिया जाता है? जैसा मैंने बताया 1950 में पचासी प्रतिशत जनता अशिक्षित थी। तो जो बैलेट पेपर होता है, चुनाव पत्र, जिसमें कैंडिडेट्स के नाम लिखे रहते हैं, पचासी प्रतिशत जनता नामों को पढ़ने में सक्षम नहीं थी, नहीं पढ़ पाती थी। तो ऐसी स्थिति में उन्हें ये सुविधा, उनकी सुविधा के लिए उन्हें चुनाव चिन्ह आवंटित किया गया सभी को, ताकि चिन्ह के आधार पर मतदाता चाहे शिक्षित हो या अशिक्षित हो, अपना मत दे। किसी का चिन्ह दिया, किसी का चिन्ह साइकिल, किसी का चिन्ह घास, किसी का चिन्ह हाथी, किसी का चिन्ह बैल, पतंग आदि आदि। तो चुनाव चिन्ह जो है वह एक उम्मीदवार की आइडेंटिटी, एक उम्मीदवार का परिचय के रूप में था, जिसे पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़े। कितना बढ़िया तरीका अख्तियार किया हमारे चुनाव आयोग ने। देश की पचासी प्रतिशत अशिक्षित जनता के मद्देनजर ये व्यवस्था की गई थी। तो चिन्ह देना, उसके बाद आचार संहिता तैयार करना, कोड ऑफ़ कंडक्ट, चुनाव के ठीक पूर्व से लेकर मतगणना होते तक राजनीतिक दलों का व्यवहार कैसा होगा, क्या होगा, सरकारी कर्मचारियों से क्या अपेक्षा है और जनता से क्या अपेक्षा है, इसको लेकर एक आचार संहिता चुनाव आयोग लोगों के सामने रखता है और अपेक्षा करता है कि सभी संबंधित लोग इस कोड ऑफ़ कंडक्ट का पालन करेंगे और ना करने वालों पर बड़ी कड़ी कार्रवाई करता है। इसके बाद अगला काम है चुनाव करवाना। चुनाव करवाना, उसके बाद चुनाव प्रचार की सुविधा दिलाना, चुनाव प्रचार की सुविधा दिलाना, उसके बाद चुनाव की तिथियाँ और चुनाव के कार्यक्रम तय करना, निर्वाचन कर्मचारियों पर नियंत्रण करना, उनके व्यवहार को लेकर, उनकी ड्यूटीज़ को लेकर आदि आदि। मतदान केंद्रों की स्थापना, आरक्षित निर्वाचन क्षेत्रों का निर्धारण, आरक्षित क्षेत्रों का निर्धारण, रिजर्व फॉर स्पेशल कैटेगरीज, जहाँ से केवल उस विशिष्ट वर्ग के लोग ही प्रतिनिधि बन सकते हैं, उम्मीदवार बन सकते हैं। रिजर्व नॉट फॉर वोटर, किसी खास तबके के वोटर्स के लिए कोई सा क्षेत्र निर्धारित नहीं है, बल्कि किसी खास तबके के उम्मीदवारों के लिए निर्धारित है। और अंतिम है चुनाव व्यय का लेखा जोखा प्राप्त करना और उसकी जाँच करना और लेखा जोखा गलत पाए जाने पर उचित कार्रवाई करना, जिसमें चुनाव की पात्रता से रद्द करना भी शामिल है। भारत की प्रधानमंत्री, तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी, ये जब चुनाव लड़ी थी तो एक व्यक्ति ने न्यायालय में अपील की थी कि इन्होंने कुछ खर्चे ज़्यादा किए हैं, सीमा से ज़्यादा, तय सीमा से ज़्यादा, और सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग। और ये आरोप साबित भी हो गया। यद्यपि सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग और सीमा से ज़्यादा रकम में कोई ज़्यादा बहुत ज़्यादा वो नहीं था खर्च, लेकिन जितना भी था आरोप तो तय हो गया था और इसको लेकर श्रीमती इंदिरा गांधी को न्यायालय ने संसद की सदस्यता की पात्रता से उनकी पात्रता को रद्द कर दिया, उनके चुनाव को रद्द कर दिया। और इसी के परिणाम स्वरूप फिर जो घटनाक्रम भारत के इतिहास में हुआ वह एक हाँ, काला अध्याय से कम नहीं है। लेकिन वो दूसरी बात, तो चुनाव आयोग द्वारा लेखा जोखा खर्चों का, उम्मीदवारों और राजनीतिक दलों के खर्चों का लेखा जोखा, उनकी जाँच करना और उस पर उचित कार्रवाई करना, ये सब उसके दायरे में आता है। इसमें आपको याद रखना होगा, इतना सब संपन्न कराने के लिए ज़रूरी है कि संबंधित अधिकारी कर्मचारी बड़े अनुशासित हों, तभी उस समय सीमा के अंदर सारे कार्य उचित तरीके से, निष्पक्षता से, ईमानदारी से संपन्न किए जा सकते हैं। तो अनुशासित रखने के लिए ज़रूरी है कि चुनाव आयोग को असीम शक्तियां दी गई हों, और सच्चाई तो यही है कि चुनाव आयोग की शक्तियां बड़ी असीम हैं। संबंधित कर्मचारी अधिकारी को वो जेल भी भेज सकता है।
बाद में भले इस पर कार्रवाई होती रहे, सुनवाई होती रहे, लेकिन पहला कदम जो चुनाव आयोग उठा सकता है वह था संबंधित अधिकारी कर्मचारी को नौकरी से सस्पेंशन का आदेश, जेल भेजने का आदेश आदि आदि। इसीलिए चुनाव के दौरान सभी लोग बड़े सहमे रहते हैं, अनुशासित रहते हैं। इन कार्यों के अलावा भी चुनाव आयोग के कुछ और कार्य हैं, जिसमें शामिल है विभिन्न राज्यों के पर्यवेक्षक नियुक्त करना। उदाहरण के लिए मैंने छत्तीसगढ़ के चुनाव का उदाहरण दिया। कल्पना करिए छत्तीसगढ़ में चुनाव हो रहा है, यहाँ के कर्मचारी चुनाव आयोग के मातहत आ गए हैं, राज्यपाल ने आदेश दे दिया है और कर्मचारी अपना काम कर रहे हैं। ये सुनिश्चित करने के लिए कि कर्मचारी किसी किसी खास दल के लिए तो कार्य नहीं कर रहे हैं, किसी खास व्यक्ति के लिए तो नहीं कर रहे हैं, किसी तरह की विश्वसनीयता या निष्पक्षता पर प्रश्न चिन्ह तो नहीं उठ रहा है। दिल्ली का चुनाव आयोग पूरे देश से कुछ अधिकारियों को पर्यवेक्षक के रूप में इस राज्य में नियुक्त कर सकता है चुनाव काल के दौरान, और ऐसा करते समय उसे मात्र वहां के राज्यपाल या राष्ट्रपति की अनुमति की जरूरत होती है और कुछ नहीं। तो पर्यवेक्षकों की नियुक्ति, it's like an inspector, supervisor, ये लोग देखते हैं बस और रिपोर्ट करते हैं। अर्थात इनके द्वारा की गई रिपोर्ट की बड़ी अहमियत होती है। यदि इन्होंने रिपोर्ट कर दिया कि संबंधित अधिकारी या संबंधित क्षेत्र में चुनाव में गड़बड़ी पाई गई तो वहां का चुनाव रद्द हो जाएगा, संबंधित व्यक्तियों पर कार्रवाई हो सकती है। पर्यवेक्षक बहुत महत्वपूर्ण है इस पूरी चुनावी प्रक्रिया में। दूसरा महत्वपूर्ण कार्य, दूसरा महत्वपूर्ण कार्य, चुनाव आयोग संसद या विधानमंडलों के सदस्यों के चुनाव के लिए उनकी अयोग्यताओं पर लगे प्रश्नों पर राष्ट्रपति और राज्यपाल को परामर्श देता है। कोई सदस्य चुना गया, चाहे वो राज्य की विधानसभा विधानमंडल हो या केंद्र का संसद हो, चुनाव के बाद उनकी अयोग्यताओं पर यदि प्रश्न उठाया गया है और राज्यपाल या राष्ट्रपति को सूचित किया गया है, तो अपना दायित्व निभाते हुए चुनाव आयोग उस पर टिप्पणी करता है, इनकी अयोग्यताओं या योग्यताओं पर परामर्श देता है। तीसरा, चुनाव याचिका के संबंध में सरकार को परामर्श देना। कई बार ऐसा होता है कि पराजित दल या पराजित व्यक्ति विजयी दल या विजयी व्यक्ति के खिलाफ चुनाव आयोग के पास जाता है या न्यायालय जाता है।
और कुछ साक्ष्य भी दिखाता है। उस साक्ष्य की सच्चाई के आधार पर और खोजबीन के आधार पर यदि चुनाव आयोग का कुछ निष्कर्ष है अपना स्वतंत्र निष्कर्ष तो वह निष्कर्ष संबंधित राज्यपाल या राष्ट्रपति को देता है, सरकार को देता है। अगला जो दायित्व है उसका प्रादेशिक आयुक्तों की नियुक्ति के लिए राष्ट्रपति को परामर्श देना। उसके बाद अगला चुनाव के दौरान होने वाली हिंसात्मक घटनाओं एवं मतदान केंद्रों पर कब्जे की शिकायतों की जाँच करवाकर उचित निर्णय लेना। कई बार ये शिकायत आई है कि हिंसा हुई है किसी मतदान केंद्र में, जिससे भाग दौड़ हो गई, लोग भाग गए, मतदान की पेटियों के साथ छेड़छाड़ हुई, कई बार मतदान केंद्रों पर कब्जे की घटनाएँ हुई। ऐसी स्थिति में यदि पर्यवेक्षक या पीठासीन अधिकारी, जिला निर्वाचन अधिकारी ये ऐसी रिपोर्ट भेजते हैं तो चुनाव आयोग यहाँ के चुनाव को रद्द कर सकता है, चाहे वह पूरे ज़िले के चुनाव को रद्द कर दे, पूरे एक निर्वाचन केंद्र के चुनाव को रद्द कर दे, या किसी एक मतदान केंद्र के, अपने विवेक पर वह निर्णय लेने के लिए सक्षम है। इन सभी कार्यों के अलावा भी निर्वाचन आयोग से यह अपेक्षा की जाती है कि समय समय पर वह चुनाव प्रक्रिया में सुझाव देता रहे, सुधार का प्रयास करवाता रहे, सरकार को अनुरोध करते रहे, नए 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 जो सुधार के जो जरिए हैं, सुधार के जो रास्ते हैं, उस पर अग्रसर होने का प्रयास करवाता रहे। अब हमने चुनाव आयोग के बारे में पूरा जान लिया, उसका गठन कैसे होता है, उसकी महत्ता क्या है और उसकी शक्ति और अधिकार क्या है, और ये समझ लिया कि चुनाव आयोग ही वह संस्था है जो पूरे देश में चुनाव कराती है, सरकार नहीं कराती। सरकार चुनाव नहीं कराती, सरकार चुनाव आयोग के आदेश पर कार्य करती है चुनाव संबंधी मामलों में। आप सोच सकते हैं कि चुनाव काल के दौरान चुनाव आयोग कितना शक्तिशाली हो जाता है, सर्वशक्तिशाली हो जाता है, और होना भी चाहिए, क्योंकि ये निष्पक्षता और ईमानदारी के लिए ज़रूरी है और अनुशासन के लिए ज़रूरी है। खर्च का अनुशासन, समय का अनुशासन, व्यवहार का अनुशासन इसके लिए आवश्यक है।
चुनाव आयोग की महत्ता लोगों को उस समय पहली बार बहुत अच्छी तरह समझ में आई जब श्री टी एन शेषन देश के चुनाव आयुक्त थे उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे के दौरान। टी एन शेषन ने जिस तरीके से चुनाव प्रणाली में घुसी हुई समस्त बुराइयों को आमूलचूल नष्ट किया और भारत के चुनावी माहौल में एक क्रांतिकारी बदलाव लाए, उसके लिए टी एन शेषन याद किए जाते हैं। उसी का परिणाम है कि दीवालों पे चुनाव के दौरान जो नारे और ये सब लिखे जाते थे वो समाप्त हुए। उसी का परिणाम है कि जो व्यर्थ के खर्चे जो होते थे उस पर लगाम लगी और न जाने कितनी सारी, कितने सारे बदलाव उन्हीं कानूनों को लागू करते हुए टी एन शेषन ने लाए जो पूर्ववत थे, लेकिन जिसे पूर्व के चुनाव आयोग ने उतने दखलता, उतने सफलता से लागू नहीं किया जितनी सफलता से श्री टी एन शेषन ने किया। खैर, अब हम आगे बढ़ते हैं। पहला चुनाव भारत की लोकसभा का, प्रथम आम चुनाव, और चुनाव आयोग के लिए ये एक बहुत चुनौती भरा कदम था। अब तक तो आप ये निश्चित रूप से समझ गए होंगे कि पहला चुनाव, याद रखें, पहला चुनाव उन्नीस सौ इक्यावन बावन कितना चुनौती भरा रहा होगा चुनाव आयोग के लिए, सरकार के लिए, देश की विश्वसनीयता के लिए, देश की प्रतिष्ठा के लिए। अंतर्राष्ट्रीय मंच पर सभी देशों के राज्याध्यक्षों की नज़र भारत के चुनाव पर थी। कई लोग तो शायद मन ही मन इस चुनाव की असफलता की भी प्रार्थना कर रहे होंगे, क्योंकि उन देशों की खुद की अलोकतांत्रिक व्यवस्था को जायज ठहराने के लिए जरूरी था कि भारत की लोकतांत्रिक व्यवस्था चरमराए, अपने बल पे खड़े न हो। चुनाव आयोग ने इस चुनौतियों को बखूबी स्वीकार किया। उसने भारत के आकार को और उसको देखते हुए ये बिल्कुल स्पष्ट कर लिया कि स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराना कोई आसान मामला नहीं है और इसलिए उसे पूर्ण रूपेण पूरी तरीके से अब तैयारी करनी होगी सुनिश्चित करने के लिए कि चुनाव निष्पक्ष हो।
चुनाव क्षेत्रों का सीमांकन इस प्रक्रिया में पहली, पहला कदम था। उसके बाद मताधिकार या वयस्क व्यक्तियों की सूची बनाना, और ये दो काम ऐसे थे जिसमें बहुत समय लग रहा था और लगना था भी, खासकर उस समय जब संचार व्यवस्था ऐसी नहीं थी जैसी आज है। आज तो हम घर में बैठे हुए ही किसी क्षेत्र का सीमांकन कर सकते हैं, पूरे भारत के क्षेत्र का सीमांकन घर बैठे हुए किया जा सकता है। फिजिकली भी आपको वहां जाने की जरूरत नहीं, थैंक्स टू इंटरनेट। लेकिन उस समय जाना ही जरूरी नहीं था, बल्कि उसके बाद वहां के लोगों से विचार विमर्श करना, एक सहमति निकालना, एक मत होना, ये और ज़्यादा कठिन और दूभर काम था। मतदाता सूचियों का जब पहला प्रारूप तैयार हुआ तो पता चला कि उसमें 40 लाख महिलाओं के नाम दर्ज नहीं हैं। 40 लाख महिलाओं के नाम दर्ज नहीं हैं पूरे देश के विभिन्न क्षेत्रों से। उस समय देश में 17 करोड़ मतदाता थे, 3200 विधायक और 489 सांसद चुने जाने थे। और इन मतदाताओं में जो 17 करोड़ थे, जिसको मैं बार-बार कह रहा हूं, मात्र 15% ही साक्षर थे। और इस कारण चुनाव आयोग को एक कुछ विशेष पद्धति को ईजाद करना पड़ा चुनाव कराने का। और चुनाव चिन्ह का जो, जो एक तरीके से एक चुनाव चिन्ह का जो उपयोग किया गया, उसके पीछे यही विशेष आवश्यकता की बात थी, विशेष पद्धति की बात थी। चुनाव आयोग ने ये पहला जो चुनाव कराया उसके लिए 3 लाख से ज़्यादा कर्मचारियों को प्रशिक्षित किया। अर्थात ये प्रशिक्षण दिलाना भी उस समय एक बहुत अहम काम हो गया था। देश के विशाल आकार, भारी भरकम संख्या, मात्र इसके लिहाज से चुनाव अनूठा नहीं था, बल्कि इसलिए भी कि अनपढ़ थी, गरीब थी अधिकतर जनता। और जब अनपढ़ हों तो राजनीतिक दल उसका किसी भी तरीके से फ़ायदा उठा सकते हैं, और जब गरीब हों तो किसी भी तरह के भ्रष्टाचार के जरिए मतदान को अपने पक्ष में करवा सकने की क्षमता रखते हैं, और वो भी 85% तबका।
अभी तक जो लोकतंत्र था सन बावन तिरपन तक के, ये धनी देशों में ही था। अर्थात लोकतंत्र was a luxury, democracy was a luxury, it was not a necessity. चाहे वो अमेरिका की बात करें, चाहे इंग्लैंड की बात करें, दोनों धनी देश, संपन्न देश थे। तो लोकतंत्र धनी देशों में ही देखा गया, और कहाँ भारत? उस समय पूरे यूरोप के अधिकतर देशों में महिलाओं को मताधिकार नहीं था। और तो और अमेरिका जैसे देश में एक बहुत बड़ी संख्या जो काले लोगों की थी, उनको तो मताधिकार उन्नीस सौ उनसठ में मिला, उनहत्तर में मिला, उन्नीस सौ उनहत्तर। तो ऐसी स्थिति में भारत में महिलाओं को मताधिकार दे देना और हर व्यक्ति को जो 21 वर्ष से ऊपर का था उस समय वयस की परिभाषा के तहत उसे मतदान का अधिकार देना एक बड़ा अजीब निर्णय था। लेकिन चुनाव आयोग को पूरा विश्वास था इन लोगों की क्षमता पर। और यह क्यों किया गया? क्योंकि भारत में सार्वभौमिक अधिकार पर अमल हुआ। सार्वभौम अधिकार अर्थात सभी लोगों को अधिकार। अमेरिका में आपको बता दूँ कि उम्र के अलावा संपत्ति, शिक्षा और क्षेत्र, ये भी शिक्षा स्तर और क्षेत्र, ये भी उम्मीदवारी और मतदान की पात्रता के लिए जरूरी है। यदि आपके पास निश्चित सीमा से कम संपत्ति है तो आप उम्मीद, आप न उम्मीदवार हो सकते हैं और न मतदान का अधिकार भी रख सकते हैं। ऐसे ही एक स्तर तक शिक्षित होना भी जरूरी था, लेकिन भारत में ये सबको दरकिनार करते हुए केवल उम्र को ही पात्रता का आधार बनाया गया। इसे कहते हैं सार्वभौम अधिकार। अब जब चुनाव की प्रक्रिया शुरू हुई, पहले चुनाव की बात कर रहा हूं, तो किसी कारणवश चुनाव को दो बार स्थगित भी करना पड़ा और अंततः अक्टूबर इक्यावन से फरवरी बावन, ये जो चार माह हैं, बल्कि इसमें आगे पीछे के दो माह और जोड़ें तो लगभग छह माह के काल में ये चुनाव पूरे हुए। और इसीलिए चूंकि उन्नीस सौ बावन तक ये गया और परिणाम जो है वो उन्नीस सौ बावन में आए, इसलिए इस चुनाव को उन्नीस सौ बावन का चुनाव कहते हैं। क्योंकि जो पहली लोकसभा बैठी लोकतांत्रिक तरीके से चुनी गई वह उन्नीस सौ बावन से उसका कार्यकाल शुरू होता है। वैसे तो चुनाव की प्रक्रिया प्रारंभ हो गई थी उन्नीस सौ इक्यावन से ही।
देश के अधिकांश हिस्सों में मतदान भी उन्नीस सौ बावन में हुआ। जैसा मैंने पहले बताया कि अभियान, मतदान और फिर मतगणना और विजयी उम्मीदवारों की घोषणा, इसमें छह माह का काल लगा, छह माह का समय लग गया। चुनाव में उम्मीदवारों के बीच मुकाबले हुए। औसतन हर सीट से करीब चार उम्मीदवार खड़े थे, औसत कहीं दो भी थे, कहीं दस भी थे, पर औसत देखा गया कि हर सीट से four five eighty nine four eighty nine सीटें मैंने बताई आपको, फोर एट्टी नाइन में औसतन चार उम्मीदवार थे। लोगों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया, आधी से अधिक लोगों ने मतदान भी किया, चुनाव के परिणाम घोषित हुए और सबसे अहम बात ये कि हारने वाले उम्मीदवारों ने भी इन परिणामों को निष्पक्ष बताया। यही विश्वसनीयता कहलाती है। इसी विश्वसनीयता को अर्जित करने के लिए चुनाव आयोग ने इतने भारी स्तर पर आ, कहना चाहिए तैयारियाँ की थी, विश्वसनीयता को बनाने के लिए, अक्षुण्ण रखने के लिए और सुनिश्चित करने के लिए कि लोकतंत्र का जमीनी आधार मजबूत और मजबूत होता जाए। इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूँ, चुनाव आयोग ने अपनी भूमिका को बहुत अच्छे तरीके से निभाया और यहाँ तक कि हारे हुए पराजित उम्मीदवार भी इस चुनाव को निष्पक्ष मानते थे। चुनाव परिणामों की निष्पक्षता पर उनका पूरा विश्वास था। रही बात अंतर्राष्ट्रीय प्रक्रिया की, प्रतिक्रिया की, मैंने जैसा पूर्व में बताया, अलग-अलग देश अलग-अलग नज़रिए से, अलग-अलग अंदाज से भारत के चुनाव पर नज़र रखे हुए थे, अलग-अलग कारणों से, अलग-अलग नज़रिए से और अलग-अलग अंदाज से। सबका उसमें स्वार्थ निहित था। लेकिन जब चुनाव परिणाम आए तो उन्नीस सौ बावन का आम चुनाव दुनिया भर में लोकतंत्र के लिए एक मील का पत्थर साबित हुआ, लोकतंत्र के इतिहास के लिए। अभी तक ऐसा माना जाता था कि यह संभव नहीं है कि गरीब और अशिक्षित देश में, गरीब और अशिक्षित माहौल में लोकतंत्र के चुनाव कराए जा सकें, ऐसा संभव ही नहीं माना जाता था। दलील थी, ये सब गलत साबित हो गई। इस अध्याय के अध्ययन के बाद अब हम बढ़ते हैं कुछ प्रश्नों की ओर जो बड़े अहम हैं, और ये प्रश्न एक तरीके से लॉन्ग क्वेश्चंस हैं, दीर्घ प्रश्न हैं।
आ, कुछ का हल मैं गाइडेंस के रूप में, दिशा निर्देशक के रूप में दूँगा, शेष आप स्वयं देखें। पहला प्रश्न, समाजवादी पार्टी और कम्युनिस्ट पार्टी, इनके बीच तीन अंतर बताएँ। तीन अंतर समाजवादी पार्टी और कम्युनिस्ट पार्टी। इसके बाद तीन अंतर आपको बताना है भारतीय जनसंघ और स्वतंत्र पार्टी। ये चार पार्टियाँ बड़ी मुखर थी कांग्रेस के अलावा, तो इनमें अंतर क्या था, थोड़ा क्या अलग-अलग इनकी विचारधारा थी, ये और स्पष्ट हो जाएगा आप इस तरीके से अध्ययन करेंगे तो। और आपको बता दूँ इसका उत्तर के रूप में समाजवादी दल लोकतांत्रिक समाजवाद में विश्वास करता था, जबकि कम्युनिस्ट पार्टी क्रांतिकारी समाजवाद में विश्वास करती थी। लोकतांत्रिक बनाम क्रांतिकारी, अर्थात कम्युनिस्ट पार्टी हिंसा में भी विश्वास करेगी यदि उसकी जरूरत पड़े तो, लेकिन समाजवादी दल उसमें नहीं। दूसरा अंतर, समाजवादी दल कांग्रेस की कड़ी आलोचना करता था, जबकि कम्युनिस्ट पार्टी जो है कांग्रेस की कड़ी आलोचना करने से बचती थी, क्योंकि कम्युनिस्ट पार्टी के काफ़ी नेता कांग्रेस से निकले हुए थे और कांग्रेस में जो तत्कालीन कांग्रेस में जो बहुत से नेता थे वे कम्युनिस्ट विचारधारा से प्रभावित थे, जिसमें नेहरू भी स्वयं एक थे। परिणाम स्वरूप क्या होता है कि कम्युनिस्ट पार्टी हमेशा कांग्रेस की कटु आलोचना से बचती है, जबकि समाजवादी दल इस मामले में कांग्रेस को कतई नहीं छोड़ता और कड़ी आलोचना करते रहता है। तीसरा अंतर जो है, समाजवादी दल में उदारवादी नेता थे, जबकि कम्युनिस्ट पार्टी में क्रांतिकारी नेता ज़्यादा थे। ये तीन अंतर दोनों दलों में। रही बात भारतीय जनसंघ और स्वतंत्र पार्टी की, तो भारतीय जनसंघ एक देश, एक संस्कृति और एक राष्ट्र के आदर्श पर काम करता था, जिसका मैंने जिक्र किया है। स्वतंत्र पार्टी स्वतंत्र अर्थव्यवस्था पर जोर देती थी और उसके अनुसार अर्थव्यवस्था को सरकार कतई नियंत्रित ना करे, हस्तक्षेप ना करे, ऐसा उसका विचार रहता था। दूसरा, जनसंघ संस्कृति और आदर्शों पर विश्वास करती थी, उसका ज़्यादा जोर था बहुत, जबकि स्वतंत्र पार्टी का आर्थिक व्यवस्था पर ज़्यादा जोर था। तीसरा, भारतीय जनसंघ ने भारत और पाकिस्तान को एक अखंड भारत बनाने की बात कही थी, अर्थात वापस स्वतंत्रता से पूर्व का एक भारत बनाने की बात पर वो जोर दे रहा था, जबकि स्वतंत्र पार्टी गुट निरपेक्षता की नीति की आलोचना करती थी और अमेरिका से नज़दीकी संबंध चाहती थी।
तीसरा अंतर, हमेशा जनसंघ ने आणविक हथियार बनाने की वकालत की भारत में। जनसंघ जो बाद में जनता पार्टी और फिर उसके बाद भारतीय जनता पार्टी बनती है, वह सतत रूप से भारत के द्वारा आणविक हथियार बनाने की पैरवी करती आई है। जबकि स्वतंत्र पार्टी जो है वो केंद्रीकृत नियोजन के खिलाफ थी, राष्ट्रीयकरण के खिलाफ थी और किसी भी तरह की सरकार की मौजूदगी किसी अर्थव्यवस्था मामले में उसके खिलाफ रही है। अगला प्रश्न, भारत और मैक्सिको दोनों में एक खास समय तक एक पार्टी का प्रभुत्व रहा। बताइए कि मैक्सिको में स्थापित एक पार्टी का प्रभुत्व कैसे भारतीय एक पार्टी प्रभुत्व से अलग है? इस पर हमने विस्तार से अध्ययन किया है, लेकिन फिर भी दो बिंदु यहाँ पे आपको बता दूँ। कांग्रेस पार्टी लोकप्रिय मतगणना के आधार पर आई, उसका प्रभुत्व लोकतांत्रिक तरीके से हुआ, मतदान के बल पर हुआ, और वे ऐसा मतदान जो निष्पक्ष और ईमानदार था। जबकि मैक्सिको में जो रिवोल्यूशनरी पार्टी थी वो तानाशाही के आधार पर शासन कर रही थी, अर्थात चुनावी व्यवस्था को बहुत छेड़ रही थी, बहुत दखलंदाजी कर रही थी, मतदान प्रक्रिया में गड़बड़ करके सतत रूप से वो सत्ता में आई। दूसरा अंतर, भारत में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव नियम से होते रहे। हर पाँच वर्ष के काल में बावन, संतावन और फिर उसके बाद बासठ बाकायदा चुनाव होते रहे नियम से, और ये निष्पक्ष हुए, जिसका पूरी दुनिया ने, जिसको पूरी दुनिया ने सराहा है। और हार भी जो होती थी वो भी बड़े निष्पक्ष रूप से होती थी और विरोधी दल भी स्वीकार करता था कि चुनाव बड़े निष्पक्ष हुए। लेकिन मैक्सिको में ऐसी कोई बात नहीं थी, वो हमेशा चुनावी हेरफेर और धांधली में शामिल लिप्त पाई गई। तीसरा प्रश्न, लोकतंत्र स्थापित करने की चुनौतियों को लिखें और बिंदुवार बताएँ। लोकतंत्र स्थापित करने की चुनौतियाँ, इसका उत्तर देने के लिए आपको जाना पड़ेगा स्वतंत्र भारत 1947 के वर्ष में। उस काल में जो चुनौतियाँ थीं उसको संक्षिप्त में बताते हुए आपको ये हाईलाइट करना होगा कि इन सब चुनौतियों और समस्याओं के मद्देनज़र लोकतंत्र को स्थापित करना एक बड़ा कठिन काम हो गया था। और इसमें जो लोकतंत्र की स्थापना में जो सबसे बड़ी चुनौती थी वो थी कि मतदाताओं की सूची नहीं थी, कोई चुनावी व्यवस्था नहीं थी, पंद्रह प्रतिशत लोग मात्र शिक्षित थे और इन सब के अलावा कांग्रेस दल को छोड़कर कोई अन्य दल नहीं दिखाई दे रहा था जिससे वास्तव में लोकतंत्र व्यवस्था के लिए जरूरी माना जाता है। तो इन चुनौतियों का जिक्र करते हुए आपको इस पर थोड़ा सा प्रकाश डालना है कि किस प्रकार चुनाव आयोग की का ना होना, देश की विशालता, जनसंख्या की विशालता, अशिक्षा की विशालता और उसके अलावा अन्य चुनौतियाँ जो उस समय तत्कालीन थी और जिनको प्राथमिकता देना जरूरी था। इसके बावजूद इन चुनौतियों को कैसे स्वीकार किया और कैसे लोकतांत्रिक जमीन तैयार की। अगला प्रश्न, चुनाव आयोग के कार्य और शक्तियाँ। बहुत स्ट्रेट क्वेश्चन है, लेकिन अत्यधिक महत्वपूर्ण इस दृष्टि से कि अगले 2024 में फिर लोकसभा के चुनाव होने हैं और ये जो सत्र चल रहा है 2022-23 का, इसमें ये प्रश्न बड़ा अहम बन जाता है कि हमको मालूम है कि नहीं कि चुनाव आयोग के शक्तियाँ क्या हैं, उसकी कार्यशैली क्या है। और इसके बारे में मैंने विस्तार से आपको बताया है, आपको बिंदुवार इनको लिखना है कि उसके कार्य क्या हैं, जिसमें आपको सबसे अहम कार्य चुनाव, सीमांकन, चुनाव क्षेत्रों का सीमांकन, मतदाता सूची, वोटर आईडी कार्ड और आदि आदि। और शक्तियाँ क्या हैं इसको अलग से आपको, उसके पावर्स क्या हैं इसका आपको विस्तार से लिखना होगा। अगला प्रश्न है, मतदान के बदलते तरीकों को लिखें। हमने तीन या चार स्टेज देखे अपने देश में चुनावी प्रक्रिया के मामले में। पहला स्टेज था जब हर उम्मीदवार को लेकर एक बॉक्स होता था और जिस उम्मीदवार के पक्ष में मत देना है उस उम्मीदवार के बॉक्स में जाकर वो मत डाला जाता था। फिर एक दौर आया जब मत सूची बनाई गई और मत पेटी एक ही रखी गई। उसके बाद चुनाव चिन्ह भी इसमें डाले गए। उसके बाद अगला दौर आया ईवीएम का, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। लेकिन फिर बाद में उसमें और सुधार करते हुए फिर ईवीपैट ये भी लागू किया लागू किया गया, जिसके तहत मतदाता को स्वयं को मालूम पड़ जाए कि उसका वोट उसी कैंडिडेट को गया है कि नहीं जिसे, जिसके लिए उसने मतदान किया था। तो इस प्रकार ये सुधार, चुनावी सुधार और उसके अलावा कुछ और भी सुधार हुए मतदान के संबंध में, इसका जिक्र करना है।
अगला प्रश्न जो इस अध्याय से, पूरे अध्याय से संबंधित है, वह है, पहले तीन चुनाव में कांग्रेस के प्रभुत्व पर संक्षिप्त लेख लिखें। पहले तीन चुनाव में कांग्रेस के प्रभुत्व पर संक्षिप्त लेख लिखें। अर्थात आपको शुरू करना है अपना लेख उन्नीस सौ सैंतालीस में कांग्रेस बनाम अन्य दल। फिर आपको लिखना है कांग्रेस क्यों, उसको एक एडवांटेज क्यों मिला शुरू में। ऐतिहासिक पहलू को आपको ध्यान में रखते हुए इसको लिखना है कि कांग्रेस को प्रारंभिक दौर में एडवांटेज क्या थे। पहला तो ऐतिहासिक, दूसरा संगठनात्मक जो उसका बल था, तीसरा सभी नेता कांग्रेस के बैनर में काम किए हुए थे, आदि आदि। उसके बाद आपको चुनावी प्रक्रिया में कांग्रेस को सफलताएँ क्यों मिली, जिसका मैंने जिक्र किया है, आ, साथ ही ये भी बताना है कि विचारधारा के रूप में कैसे एक बहुत बड़ा छाता थी ये, सामाजिक संगठन कैसे इसका बहुत मजबूत था जो अन्य दलों का नहीं था। तो इस प्रकार इस सबको बिंदु को लेते हुए फिर तीनों चुनाव के परिणाम आपको दिखाने हैं और ये बताना है कि इन कारणों से कांग्रेस का प्रभुत्व बना रहा। ऐसा बताते हुए आपको ये बताना नहीं भूलना है कि एक और जहां कांग्रेस के पास ये एडवांटेजेस थे, वहीं विरोधी दलों के पास ये डिसएडवांटेजेस थे। और डिसएडवांटेजेस की बात करेंगे तो संगठनात्मक ढांचे की कमी, आर्थिक मध्य पर, आर्थिक मुद्दे पर इनके पास पैसा नहीं था। तीसरा जो शैशवावस्था, चौथा अनुभव की कमी, चुनावी राजनीति के अनुभव की कमी, और पांचवा भी आप इसमें डाल सकते हैं कि ये सभी दल कांग्रेस से एक तरीके से निकले हुए थे, तो इसलिए कांग्रेस का प्रखर विरोध भी नहीं कर पा रहे थे। कांग्रेस से भावनात्मक एक लगाव हो गया था, जिसके कारण खुलकर सामने नहीं आ पा रहे थे और उनका विरोध नहीं कर पा रहे थे। तो इस प्रकार कांग्रेस के प्रभुत्व के बारे में एक संक्षिप्त लेख। और अंतिम प्रश्न जो है वह है कि आपको कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया पर एक संक्षिप्त लेख लिखना है। प्रारंभ में पहले प्रश्न में मैंने आपको बताया कि कम्युनिस्ट पार्टी का अंतर क्या है अन्य दलों से। अब आपको केवल कम्युनिस्ट पार्टी को लेकर एक छोटा सा लेख लिखना है, जिसमें उसके उदय के बारे में, उसकी विचारधारा, उसके कांग्रेस से अलग होने के कारण और कांग्रेस से उसका टकराव, और अंतिम बिंदु होगा राजनीतिक चुनावी स्थिति कम्युनिस्ट पार्टी की और वर्तमान स्थिति क्या है। इस प्रकार प्रश्नों का ये दौर यहाँ समाप्त होता है और ये अध्याय भी यहाँ इस।